ACHIEVE, हासिल करना। स्पेलिंग का भी ध्यान दें यहाँ पे, क्योंकि बहुत समय क्या होता है कि स्पेलिंग लिखते वक्त ये ध्यान नहीं रहता कि आई पहले आएगा या ई पहले आएगा। तो यहाँ पर ACHIEVE की स्पेलिंग में ई से पहले आई आ रहा है, ठीक है? तो इस बात का ध्यान रखें स्पेलिंग में। ACHIEVE मतलब हासिल करना। She has achieved success at a very young age. उसने बहुत कम उम्र में सफलता हासिल की है। She has achieved, हासिल करना, ACHIEVE करना, ठीक है? She has achieved, क्या ACHIEVE किया, क्या हासिल किया? सक्सेस यानी सफलता। कब? बहुत कम उम्र में, at a very young age. She has achieved success at a very young age. उसने बहुत कम उम्र में सफलता हासिल की है, ठीक है? एक बार और इस्तेमाल करके देखते हैं। If you work hard you can achieve a lot. If you work hard यानी अगर आप मेहनत करें, इफ यू वर्क हार्ड तो बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं, यानी you can achieve a lot. A lot मतलब बहुत कुछ, ACHIEVE मतलब हासिल करना। तो अगर आप मेहनत करें तो बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं। If you work hard you can achieve a lot. बिल्कुल उसी तरह जैसे कि अगर आप इन वीडियोस को ध्यान से देखें, सुनें और प्रैक्टिस करें और सारे वीडियोस देखें और सारे शब्दों को इस्तेमाल करने की प्रैक्टिस करें तो आप भी अंग्रेजी सीखने की दिशा में बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं, ठीक है?